Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा। वैसे तो मैं biology की ढेर सारी वीडियोस लेके आ रहा हूं, लेकिन ये जो पेपर है ना, इस पेपर को आप तैयार कर लीजिए। अब इस पेपर को तैयार करने का फ़ायदा क्या है, तो वैसे तो आपको ढेर सारी Model Paper की वीडियोज़ मैं दे रहा हूँ, इस पेपर को तैयार करेंगे तो ये समझ लीजिए कि यहाँ से कुछ क्वेश्चन ऐसे इंपॉर्टेंट है जो कि आपके पेपर में पूछे जाएंगे और आप वही पढ़ के जाइए जो आपके पेपर में पूछे जाए। ऐसे कौन आप क्यों क्वेश्चन पढ़ेंगे जो कि आपके पेपर में पूछे ही ना जाए, तो आप केवल उन्हीं क्वेश्चन पे ज़्यादा फोकस कीजिए जो कि आपके पेपर में आएगा और आप पढ़ के चले जाएँ आराम से। class 12th biology में 70 नंबर स्कोर करें। तो इसमें कुछ मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, आप टिक लगा लीजिए, बाकी मैं सॉल्व ही करवा दूंगा, ऐसा नहीं है कि मैं सॉल्व नहीं करवाऊंगा। इसका मैं जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट मैं उसको सॉल्व ही करवा देना हूँ, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे है आ, सही विकल्प चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है। आपको सही विकल्प का चुनाव करना है और अपने उत्तर पुस्तिका में क्या करना है, लिखना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे है, यदि किसी पौधे की पत्ती की कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या क्या है, 24 है। कोई पत्ती है और उस पत्ती की कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितना दिया है, 24 दिया है, ठीक है ना, यानी कि टू एन बराबर क्या है, 24 है। तो उसके भ्रूण भ्रूणपोष में गुणसूत्रों की संख्या बताइए। यदि पत्ती की कोशिका में 24 है, यदि पत्ती की कोशिका में कितना है, 24 है, तो आपको भ्रूणकोश में गुणसूत्रों की संख्या बताना है। हाँ, तो एक चीज याद रखना कि जो गुणसूत्रों की संख्या होती है वो क्या होती है, थ्री एन होती है। क्या होती है, थ्री एन होती है। देखिएगा थ्री एन होती है। और कोशिकाओं में कितना है, 24 है, यानी टू एन बराबर कितना है आपका, 24 है। इसको मैं थोड़ा सॉल्व करा दे रहा हूँ, देखिएगा अभी मैं इसको आपको अच्छे से सॉल्व करा। देखिए वैसे अगर हम बात करें तो भ्रूण कोश में जो गुणसूत्र की संख्या होती है वो क्या होती है, थ्री एन होती है। कितनी होती है, थ्री एन होती है। और यहाँ पे क्या दिया है, कोशिकाओं में गुणसूत्र की संख्या कितनी दिया है, तो कोशिकाओं में गुणसूत्र की संख्या टू एन होती है, 24 दिया है। एन का मान निकालेंगे तो दो गुणा में भाग में जाएगा, बारह दूना चौबीस, कितना आ गया, एन का मान कितना आ गया, बारह आ गया। अब यहाँ पे थ्री एन होता है, किसमें थ्री एन होता है, भ्रूण पोष में गुणसूत्र की संख्या क्या होता है, थ्री एन होता है। तो एन का मान रख देंगे तो थ्री इंटू बारह हो जाएगा और बारह ये कितना हो जाएगा आपका, छत्तीस। तो देखिए छत्तीस आंसर है, देखिए राइट आंसर हो जाएगा। तो भ्रूण पोष में गुणसूत्र की संख्या कितनी हो जाएगी, छत्तीस हो जाएगी, क्योंकि पत्ती की कोशिकाओं में जो गुणसूत्र की संख्या होती है वो चौबीस होती है और भ्रूण पोष में गुणसूत्र की संख्या क्या होती है, थ्री एन होती है, यानी त्रिगुणित होता है। तो यहाँ से एन का मान निकालेंगे चौबीस मिलेगा, बारह तिहाई छत्तीस, क्लियर है। उसके बाद यहाँ पे इंटरस्टिशियल, इंटरस्टिशियल क्रियामजेटा, क्रियामजेटा किसमें पाए जाते हैं, यूनी, यूनिवैलेंटस में, बाईवैलेंटस में, यूनी एंड बाईवैलेंटस में, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बाईवैलेंटस में। क्या होता है, बाईवैलेंटस में। बात समझ आ रही है, क्या होता है, बाईवैलेंटस में। क्लियर है ना, क्लियर है कि नहीं।
उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन है अगला, अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, अम्लीय वर्षा सर्वप्रथम कहाँ देखी गई थी? जो अम्लीय वर्षा थी सर्वप्रथम कहाँ पर देखी गई थी? अमेरिका में, स्कैंडिनेविया, स्कैंडिनेविया में, भारत में या कनाडा में? तो अम्लीय वर्षा सर्वप्रथम अमेरिका में देखी गई थी। कहाँ पर देखी गई थी? अमेरिका में। किस सन में? 1960 में। किस सन में? 1960 में देखा गया था। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे द्विसंकर टेस्ट क्रॉस का अनुपात होता है, द्विसंकर क्रॉस टेस्ट का अनुपात कितना होता है? तीन अनुपात एक, एक अनुपात एक, नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक या एक अनुपात एक अनुपात एक अनुपात एक। तो द्विसंकर टेस्ट क्रॉस का जो अनुपात होता है वह आपका होता है आपका एक अनुपात एक अनुपात एक अनुपात एक होता है। ठीक है ना, तो ये आपके क्या हो गए, बहुविकल्पी प्रश्न हो गए। उसके बाद है यहाँ पे आपका आपके अति लघुत्तरीय प्रश्न जो कि यहाँ पे दिया गया है, ये दिया गया है कि बायोपायरेसी क्या होता है। बायोपायरेसी क्या है? बायोपायरेसी का मतलब होता है अन्य देशों की जैविक संपदाओं का शोषण या उनका पेटेंट प्राप्त करना बायोपायरेसी कहलाता है। अन्य देशों की जैविक संपदाओं का शोषण करना, अन्य देशों की जैविक संपदाओं का शोषण करना क्या कहलाता है? बायोपायरेसी कहलाता है, या उनका पेटेंट प्राप्त करना बायोपायरेसी कहलाता है। अन्य देशों की, अन्य देशों की जैविक संपदाओं का शोषण करना या उनका पेटेंट प्राप्त करना बायोपायरेसी कहलाता है। याद कर लीजिए। वैसे इसका मैं सोल्यूशन करवा दूंगा प्रॉपर, परेशान मत होइएगा। उसके बाद है बीटी कॉटन पर टिप्पणी लिखिए। बीटी कॉटन क्या होता है? बीटी बीज द्वारा संवर्धित फसलों को बीटी फसल कहते हैं। बीटी कॉटन क्या होता है? बीटी, बीटी बीज द्वारा, बीटी बीज द्वारा, बीटी बीज द्वारा संवर्धित फसलों को बीटी फसल कहते हैं। जैसे बीटी आलू, बीटी टमाटर, बीटी बैगन, बीटी कपास इत्यादि बीटी फसलों की क्या है, उदाहरण है। तो बीटी टमाटर, बीटी आलू, बीटी कपास और बीटी बैगन इत्यादि बीटी फसलों का क्या है, उदाहरण है। तो बीटी कपास क्या होता है? बीटी बीज द्वारा, बीटी बीज द्वारा संवर्धित, संवर्धित फसलों को बीटी कॉटन कहते हैं। उसके बाद है टर्नर सिंड्रोम के गुणसूत्रों की संख्या क्या होती है? तो टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या क्या होती है? तो टर्नर सिंड्रोम में एक क्रोमोसोम का क्या होता है, अभाव होता है। टर्नर सिंड्रोम में एक, एक, एक क्रोमोसोम का क्या होता है, अभाव होता है। 46 के स्थान पर कितने क्रोमोसोम हो जाते हैं, 45 हो जाते हैं, और उसे ही क्या कहते हैं, टर्नर सिंड्रोम कहते हैं। तो टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है, 45 होती है। लेकिन डाउन सिंड्रोम में, डाउन सिंड्रोम में क्या होती है, एक गुणसूत्रों की संख्या बढ़ जाती है, और उसमें जब एक गुणसूत्र की संख्या बढ़ती है तो 46 के स्थान पर कितना हो जाता है, 47 हो जाता है, याद रखना।
सायथियम, सायथियम पुष्पक्रम किस पौधों में पाया जाता है? सायथियम पुष्पक्रम किस पौधों में पाया जाता है? तो जो सायथियम पुष्पक्रम होता है यह किस पौधे में पाया जाता है? तो यह आपके नागफनी किस पाया जाता है? नागफनी में पाया जाता है। किस पाया जाता है? नागफनी। बस एक लाइन में आंसर देना है, एक एक नंबर के ना। और यूफोर्बिया, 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 नागफनी और यूफोर्बिया में सायथियम पुष्पक्रम पाया जाता है। उसके बाद है ध्वनि प्रदूषण की इकाई क्या होती है? तो ध्वनि प्रदूषण की इकाई जो होती है वो होती है डेसिबल, यानी कि उसका यूनिट पूछा है, मात्रक पूछा है, डेसिबल होता है। बीटी कॉटन क्या किसे कहते हैं? बीटी बीस द्वारा, बीटी बीस द्वारा जो संवर्धित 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 बीटी बीस द्वारा संवर्धित फसलों को, फसलों को बीटी कॉटन कहते हैं। बात समझ आ रही है? इतना हो गया आपका। चलिए नेक्स्ट वाला यहाँ पे तप्त स्थल पर टिप्पणी लिखिए। तप्त स्थल का मतलब होता है, तप्त स्थल का मतलब होता है हॉट स्पॉट। ये तप्त स्थल क्या होता है? वे क्षेत्र जहां जीव जातियों की घनी आबादी पाई जाती है, वे क्षेत्र जहां जीव जातियों की घनी आबादी पाई जाती है जो दुर्लभ प्रजातियों की श्रेणी में आती हैं, वे वे क्षेत्र या वह क्षेत्र जहां जीव जातियों की घनी आबादी पाई जाती है, घनी मतलब वहां पे बहुत ज्यादा हो, वे क्षेत्र जहां जीव जातियों की घनी आबादी पाई जाती है और ये और ये जो जीव होते हैं ये क्या होते हैं? बहुत ही दुर्लभ होते हैं। ये जीव क्या होते हैं? बहुत ही दुर्लभ होते हैं। उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग कहते हैं हॉट स्पॉट कहते हैं। क्या कहते हैं? हॉट स्पॉट कहते हैं। हॉट स्पॉट क्या होता है? वे क्षेत्र, वे क्षेत्र जहां जीव जातियों की घनी आबादी पाई जाती है और वे वे दुर्लभ प्रजातियों की श्रेणी में आते हैं, उन्हें तप्त स्थल या हॉट स्पॉट कहते हैं। भारत में कितने तप्त स्थल हैं? तो भारत में कुल तप्त स्थलों की संख्या तीन है। भारत में कितने तप्त स्थल हैं? तो याद कर लीजिए, भारत में तप्त स्थलों की संख्या तीन है। ये आपके सिलेबस से निकाल दिया गया है, इसको मत लिखिएगा। प्यूरिन और पिरिमिडीन क्षारों में अंतर भाई साहब बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके पिछले साल भी आया था, इस साल भी पूछा गया है। तो प्यूरिन क्षारक क्या होते हैं? इस प्रकार के क्षारों में दो बंद श्रृंखलाएं होती हैं, ठीक है ना। प्यूरिन में क्या होते हैं? दो बंद श्रृंखलाएं होती हैं और एडेनिन तथा ग्वानिन दो प्रकार के हमारे प्यूरिन पाए जाते हैं, एडेनिन और ग्वानिन। और पिरिमिडीन की बात करें तो पिरिमिडीन एक ही बंद श्रृंखला पाई जाती है, इसमें दो बंद श्रृंखला पाई जाती है, इसमें एक बंद श्रृंखला पाई जाती है। प्यूरिन में एडेनिन और ग्वानिन दो प्रकार के पाए जाते हैं, लेकिन पिरिमिडीन में साइटोसिन, थाइमिन, यूरेसिल तीन प्रकार का पाया जाता है। कौन कौन सा? साइटोसिन, थाइमिन और यूरेसिल, तीन प्रकार का पिरिमिडीन क्षार पाया जाता है। उसके बाद खाद्य श्रृंखला, खाद्य श्रृंखला पर टिप्पणी करना ये आपके सिलेबस से हटा दिया गया है, ठीक है ना।
उसके बाद इधर आ जाइए, इसमें से जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको बता दे रहा हूं कि इंपॉर्टेंट क्या है, इसका मैं वीडियो बना दूंगा, ये इंपॉर्टेंट है। आवर्त चक्र वाला लिख देंगे और टेस्ट, टेस्ट क्रॉस वाला आप लोग लिख देंगे, आवर्त चक्र टेस्ट क्रॉस वाला आप लोग लिख देंगे। एक खाद्य श्रृंखला वाला, ये वाला, ये भी आपके लिए क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है खाद्य श्रृंखला वाला। खाद्य श्रृंखला जैसे उत्पादक, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, तृतीयक उपभोक्ता और अपघटक। प्राथमिक उपभोक्ता जैसे आपके स्वपोषी आते हैं, प्राथमिक उपभोक्ता शाकाहारी, द्वितीयक उपभोक्ता मांसाहारी, तृतीयक उपभोक्ता उच्च मांसाहारी और अपघटक मृतोपजीवी आते हैं। तो इसको मैं आने वाली वीडियोस में कर दूंगा। ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट, ये याद कर लीजिए, टिक लगा लीजिए, वैसे मैंने टिक लगवाया है। प्लाज्मिड और फास्फीन में अंतर, भाई साहब इसमें जो आपका इंपॉर्टेंट है ना, ये आपका तीनों तीनों इंपॉर्टेंट है, ये ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, और ये बायो, बायोगैस, बायोगैस, बायोगैस वाला तो मैं भी फिगर से बता दिया हूं, इसको बता देंगे, परेशान मत होइए, ये इंपॉर्टेंट है। जनसंख्या विस्फोट, देखिए यहाँ पे पूछा है पांच नंबर का, इसको मैं करवा दिया। अभी जो वीडियो अपलोड हुई थी, अभी जो वीडियो अपलोड हुई थी दीर्घ प्रश्न में जाके पढ़ लीजिए, वहां पर मैंने इसको करवा दिया गया है, ये सिलेबस से निकाल दिया गया, मत पढ़िएगा, ठीक है ना। उसके बाद यहां पर आ जाइए, यहां पर आ जाइए, B D N A Z D N A पे आप अंतर पढ़ लीजिएगा। नर्मकोद्भिद का विकास और भ्रूण पोष कितने होते हैं, ये मैं दोनों दोनों आज मैं पूरा पूरा खत्म करवा दूं, परेशान मत होइए। ओजोन अपक्षय और ग्रीन हाउस, इसको नहीं पढ़ना। ये डीएनए अनुवांशिक पदार्थ होता है, हर्षे और चेज का प्रयोग करना है डीएनए वाला, इसको आप लोग कंप्लीट कर लीजिए, पांच नंबर का ये इंपॉर्टेंट है, ठीक ना, बस हो गया। ये, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिए, तुरंत पढ़ लीजिए, अभी वीडियो देखने के बाद तुरंत आप उठाइए पढ़ लीजिए, ज्यादा से ज्यादा बीस मिनट लगेगा याद करने में, ठीक है ना। और इधर आ जाइए, ये बायोगैस वाला पढ़ लीजिएगा, यहाँ पे आपको जीन क्लोनिंग पढ़ लेंगे, जीन क्लोनिंग पढ़ लेंगे और मच्छरों वाला पढ़ लेंगे बस, और ये वाला और ये वाला बस, ठीक है ना। बाकी इसका मैं और जो बचे हुए क्वेश्चन है आपको अभी कुछ देर में आपको वीडियोस मिल जाएगी, आप लोग पढ़ लीजिएगा। यार चैनल पे नया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो और यार वीडियो को लाइक कर दो। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।